नवरात्री में वैसे तो पूरे नौ दिनों का बेहद खास महत्व माना गया है लेकिन नवरात्री में अस्टमी तिथी सबसे खास मानी जाती है नवरात्री के आठवे दिन महा अस्टमी या दुर्गा अस्टमी मनाई जाती है यह दिन मा दुर्गा की आठवी शक्ती मा महा गौरा को समर्पित है ऐसी मानिता है कि देवी दुर्गा अश्टमी तिथी पर ही असरों का सहार करने के लिए प्रकट हुई थी इस वज़ा से ये तिथी खास मानी जाती है इसके साथ ही इस दिन कन्या पूजन भी किया जाता है आपको बता देते हैं कि आपको अश्टमी तिथी के दिन कैसे महा गौरी की पूजा करनी है और किस विधी विधान का आपको ध्यान रखना है सबसे पहले जान लेते हैं मा के भव्य सो रूप के बारे में आपको बता दें कि मा दुर्गा का आठवा रूप देवी महागौरी है इनका रूप बहुत ही सौम्य, सरल, सुलब और मोहक है देवी का वन गौर है इसके साथ ही इनके कपड़े और आभूशन भी सफेद ही है महागौरी का वाहन फ्रिशब है इनकी चार बुजाएं है मा के बाएं उपर वाले हाथ में डमरू और नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में है दाहिने और के उपर वाला हाथ अब है मुद्रा में है और नीचे वाले हाथ में मा ने त्रिशूल ले रखा है मा महागौरी का स्वभाव बहुत ही शांत है अब माता के पूजन का क्या महत्व है आप ये भी जान लीजे धार्मिक मानिताओं के अनसार आठवे दिन मा महागौरी की पूजा करने से व्यक्ति के सारे पाप धुल जाते हैं और महागौरी अपने भक्तों को सही मार्ग पर ले कर जाती है इनकी पूजा करने से व्यक्ति का मन और शरीर पूरी तरह शुद्ध हो जाता है वही जो भी भक्त देवी मागौरी की आराधना करता है उनके मन में कभी भी बुरे विचार नहीं आते और मन की पवित्रता बढ़ जाती है जीवन में सकारात्मक्ता आने लगती है देवी की पूजा करने से मन इधर उधर नहीं भक्त दकता एकाद्र रहता है इनकी पूजा करने से भक्त के सारे कश्ट दूर हो जाते हैं अब आपको बता देते हैं कि माता की पूजा विधी क्या है आपको अश्टमी के दिन सुभा उट कर सबसे पहले इसनान करना है इसके बाद मंदर की साफ सफाई करनी है और माता को जल्द से अभिशेक करना है अभिशेक करने के बाद मा को लाल चुन्दरी चड़ानी है देवी मा गौरी को कुमकुम का तिलक लगाएं इसके साथ ही उन्हें फूलों की माला अर्पित करें मा को हलवे और पूरी का भोग सरूर लगाएं इस दिन दुर्गा सप्तसती या मा गौरी चालेसा का पार्ट सरूर करेंस के बाद मा की आर्थी करने का विशेशफल बताया गया है अब मा गौरी की पूजा मंत्र क्या है ये भी आपको जानना बेहत जरूरी है या देवी सर्वभूतेशू मा गौरी की पूजा का दूसरा मंत्र है जो आपको 108 बार जपना है अगर आपको हमारा ये विडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें